नमस्कार दोस्तों, Logical Hindu YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक बार भगवान विष्णु के वाहन गरुड़ को यह जिज्ञासा हुई कि मृत्यु के बाद आत्मा का क्या होता है, किस आधार पर लोगों को स्वर्ग या नर्क की प्राप्ति होती है, विभिन्न योनियां क्या हैं, अच्छे कर्म क्या हैं, बुरे कर्म क्या हैं। गरुड़ की इस जिज्ञासा को शांत करने के लिए भगवान विष्णु ने इन सभी के उत्तर दिए, जो garud puran के रूप में संकलित हैं। यह हमारे सनातन धर्म के 18 पुराणों में से एक महत्वपूर्ण पुराण है। garud puran में स्वर्ग, नर्क, नीति, नियति, कर्मकांड, पाप, पुण्य, मृत्यु के बाद की परिस्थितियों का वर्णन है। garud puran का पाठ किसी की मृत्यु के समय ही किया जाए ऐसा जरूरी नहीं होता है। ज्ञानी पुरुष ज्ञान वर्धन के लिए, अपनी जिज्ञासा शांत करने के लिए, इसके भाव समझने के लिए इसे पढ़ या सुन सकते हैं। यह पुराण जीवन के गूढ़ रहस्य को सुलझाता है। यह व्यक्ति को शुद्ध आचरण, सादा जीवन, सेवा भाव सिखाता है। इससे ही हमें पता चलता है कि स्वर्ग प्राप्ति के लिए कौन से कर्म करने चाहिए तथा कौन से कर्म हमें नर्क की ओर ले जाते हैं और उनसे हमें मृत्यु लोक में कौन-कौन सी यातनाएं भोगनी पड़ती हैं। इन सब से बचने के लिए हमें क्या उपाय करने चाहिए, इसका भी वर्णन garud puran में ही हमें मिलता है। हमारे जीवन में हमारे कर्मों का फल हमें इस जीवन में भी मिलता है और मृत्यु के बाद भी। इसीलिए हम सभी लोगों को एक बार garud puran का पाठ जरूर पढ़ना चाहिए या फिर सुनना चाहिए। तो दोस्तों, आप सभी के लिए Logical Hindu से ये सवाल है कि क्या आप सभी garud puran की संपूर्ण सीरीज सुनना चाहेंगे? अगर हाँ, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। हम आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।